हाँ जी फ्रेंड्स, तो चलिए बढ़ते हैं अपनी LCM की ट्रिक की तरफ। ठीक है, ट्रेडिशनल मेथड मैं आपको नहीं कराऊंगा, आप सबको आता है ट्रेडिशनल मेथड। इस वीडियो के अंदर मैं ट्रिक से आपको बताऊंगा कैसे हम बहुत ही आसानी से विद इन फाइव या सिक्स सेकेंड के अंदर किसी भी दो या दो से ज़्यादा नंबरों का हम LCM निकाल सकते हैं। ठीक है, क्योंकि ये ट्रिक वाली पूरी सीरीज चल रही है तो इसमें मैं आपको जो भी मेरे को ट्रिक आती है उन सभी के बारे में एक एक करके मैं आपको हर वीडियो के अंदर बताता जाऊँगा। ठीक है, तो जैसे कि हम पहला एग्जाम्पल लेते हैं, मान लो फर्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं, हमें निकालना है बारह और अट्ठारह का हमें LCM निकालना है। ठीक है, तो इसका पहला जो मेथड है वो ये है कि आप जो बड़ा वाला नंबर है जो कि अठारह है, इसको आप LCM मान लो। ठीक है, LCM किस केस में मान सकते हैं हम कि अगर जो ये अट्ठारह है बारह से पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है तो ठीक है। लेकिन यहाँ पे हम देख रहे हैं कि अट्ठारह जो है बारह से कम्प्लीटली डिवाइड नहीं हो रहा, तो अभी हम क्या करेंगे, अट्ठारह के मल्टीपल लिखते जाएंगे। ठीक है, अब अट्ठारह का मल्टीपल दूसरा क्या हो गया, थर्टी सिक्स। अब जैसे देखेंगे कि थर्टी सिक्स जो है थर्टी सिक्स जो है बारह से कम्प्लीटली डिवाइड हो रहा है, वहीं पे रुक जाएंगे जहाँ पे इसके मल्टीपल जो है बारह से कम्प्लीटली डिवाइड होने शुरू हो जाए। ठीक है, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं जो छत्तीस है वही बारह से कम्प्लीटली डिवाइड हो गया, तो इस केस में बारह और अट्ठारह का जो LCM है वो थर्टी सिक्स हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये इसका एक पहला मेथड है। ठीक है, जो जब दो नंबर दिए हुए तो इस तरीके से आप LCM निकाल सकते हो। ठीक है, अब इसमें दूसरा मैं मेथड आपको बताता हूँ। जैसे आप मान लो दो से ज़्यादा नंबर दिए गए हो, तब आप किस तरीके से आप उन नंबरों का LCM निकाल सकते हो। जैसे कि मान लो एट है, फोर्टीन है एंड ट्वेंटी फोर है। ठीक है, तो इस केस में आप कैसे LCM निकालोगे, पहले किसी भी दो नंबर को ले लो। ठीक है, ऐसे दो नंबर को लो जो एक दूसरे को डिवाइड करते हो। जैसे मान लो एट और ट्वेंटी फोर एक दूसरे को डिवाइड कर रहे हैं, तो पहले आठ और चौबीस ले लो। तो आठ और चौबीस के केस में आप डायरेक्ट बता बता सकते हो पहले वाले मेथड से कि जो ट्वेंटी फोर है इन दोनों का LCM हो जाएगा, ट्वेंटी फोर LCM हो गया आठ और चौबीस का। तो अभी हमारे पास दो नंबर बचे, फोर्टीन एंड ट्वेंटी फोर। ठीक है, अब देखो अभी आप अगर यही मेथड आगे लगाते हो तो आपको ट्वेंटी फोर की टेबल आनी चाहिए। ठीक है, तभी आप उसके मल्टीपल लिख पाओगे। अगर आपको ट्वेंटी फोर की टेबल नहीं आती तो अभी यहाँ पे हम दूसरा तरीका अपना सकते हैं। ठीक है, तो अभी हम क्या करेंगे, ट्वेंटी फोर जो बड़ा वाला नंबर है इसके फैक्टर करेंगे। इसके फैक्टर कर सकते हैं छः चौक चौबीस। ठीक है, छः को कैसे लिख सकते हैं, थ्री इंटू टू एंड चार को दो दूनी चार, ठीक है। अभी चौदह की फैक्टर करेंगे, सात दूनी चौदह, ठीक है। तो ये एक दो है जो कि यहाँ पे आ रखा है, तो यहाँ से हमने कैंसिल कर दिया। ये सेवन है जो कि इस पूरे ट्वेंटी फोर के फैक्टर में नहीं आ रखा, तो यहाँ पे बस इसको सेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे। कहने का मतलब है ये पूरा जो है सेवन से मल्टीप्लाई हुआ है, मतलब कि ये पूरा कितना है, चौबीस है। चौबीस किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, अभी हम सेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे, जो कि हो जाएगा हमारे पास सात चौक अट्ठाईस, सात दूनी चौदह, दो सोलह, तो वन सिक्सटी एट इसका क्या आ जाएगा, LCM आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। अभी एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। तीसरा एग्जाम्पल जो है वो है पच्चीस, पचास और एक सौ पाँच, ठीक है। अभी ऐसे दो नंबर लेने जो एक दूसरे को डिवाइड करते हो पूरा पूरा, तो पच्चीस और पचास हो गए, ठीक है। अब इन दो का हम LCM लेंगे तो यहाँ पे पचास क्या हो जाएगा इसका, इन दो नंबरों का LCM क्या हो गया, फिफ्टी हो गया। अब हमारे पास दो नंबर बचे पचास और एक सौ पाँच। तो अभी हम क्या करेंगे, बड़े वाले नंबर का फैक्टर कर लेंगे। एक सौ पाँच को क्या लिख सकते हैं, पंद्रह साते एक सौ पाँच, ठीक है। पंद्रह क्या लिख सकते हैं, तीन पाँच पंद्रह और ये हो गए सात, ठीक है। पचास को कैसे कर देंगे हम, पच्चीस दूनी पचास, ठीक है। पच्चीस को क्या लिख देंगे, five into five into two, ठीक है। तो यहाँ पे ये फाइव है, ये आ रखा है, तो एक फाइव कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। फाइव टू जा टेन बचा बस एक्स्ट्रा, ठीक है। तो यहाँ पे इस पूरा किससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, टेन से मल्टीप्लाई हो जाएगा। कहने का मतलब है ये पूरा कितना है हमारे पास एक सौ पाँच, एक सौ पाँच किससे मल्टीप्लाई हो गया, टेन से मल्टीप्लाई हो गया, जो कि हो गया हमारे पास एक हजार पचास का LCM, ठीक है। तो इस पूरे का LCM हुआ है ये एक हजार पचास, किसका, पच्चीस, पचास और एक सौ पाँच, इस पूरे का LCM ये एक हजार पचास हुआ है, ठीक है फ्रेंड्स। सो अभी फ्रेंड्स आपको मैं एक एग्जांपल आपके होमवर्क के लिए देता हूँ, जो कि होगा अट्ठारह, तीस एंड सेवेंटी टू। आपको इसका LCM बताना है, LCM क्या होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो जो तरीके मैंने बताए, जो ट्रिक मैंने बताई अपनी इस वीडियो में, उससे आप बहुत ही आसानी से इसका LCM चार से पाँच सेकंड के अंदर निकाल लोगे, ठीक है फ्रेंड्स।